हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ fuse के बारे में। टाइप्स ऑफ fuse के बारे में जानने से पहले हमको क्या जानना जरूरी है कि fuse होता क्या है और हमारा घर में जो fuse लगाते हैं हम वो किस मतलब कैसे कितना उसका साइज़ का fuse लगाएंगे, उसके साथ साथ हमारे घर में fuse या MCB कौन सा लगाना ज़रूरी है। इन तीनों के तीनों का तीनों वीडियो मैं पहले से बना चुका हूँ। इन तीनों का वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, अगर आप देखना चाहेंगे तो वहाँ से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज बात करते हैं टाइप्स ऑफ fuse के बारे में। मेनली टाइप्स ऑफ fuse के बारे में हम बात करेंगे तो टाइप्स ऑफ fuse मतलब हमें ज़रूरी है जानना कि fuse, ऐसा ही नहीं कि कोई भी fuse को कहाँ पर भी लगा देंगे। ठीक है, तो टाइप्स ऑफ fuse के बताऊंगा मैं। Types of fuse actually type का fuse का टाइप दो टाइप का होता है, एक होता है AC fuse, दूसरा होता है DC fuse. तो पहले जानते हैं हम DC fuse के बारे में, उसके बाद AC fuse के बारे में बात करेंगे। DC fuse मेनली हमारा AC fuse के AC fuse से ज़्यादा बड़ा होता है। बड़ा होने का कारण क्या है, जो हमारा AC fuse होता है, हमारा AC करंट कैसे होता है, ऐसे उसका मैग्नीट्यूड कंटिन्यूसली चेंज होता है, लेकिन DC का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता है। DC ऐसे कंटिन्यूसली एक ही होता है, मतलब ये कभी जीरो नहीं होता है, जितना वोल्टेज है उतना चलता रहता है। तो अगर कहाँ पर भी आपका fuse ब्लो होता है तो हीट होता है, उसी टाइम क्या होता है, जो हीट होता है वहाँ पर जो आग लगता है वो लगते ही जाता है, उसमें ज़्यादा आग प्रोड्यूस होता है। लेकिन क्या होता है हमारा AC में क्या होता है ना, ये एक्चुअली ये टॉप जाने के बाद ये मैग्नीट्यूड जीरो को भी आता है, इसी वजह से जो आग लगने का चांसेस होने के बाद भी ये कम हो जाता है। लेकिन जो हमारा DC होता है, DC में ये कंटिन्यूसली रहता है, इसका मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता है, जिसी वजह से यहाँ पर ज़्यादा आग प्रोड्यूस होता है। इसी वजह से हमारा जो DC fuse होता है वो DC fuse को थोड़ा बड़ा होता है, क्योंकि ये हमारा DC panel है, मेनली DC fuse हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम में लगा होता है। तो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में DC fuse में आग ज़्यादा प्रोड्यूस करेगा तो पूरा सर्किट जलने का चांसेस है, इसलिए ये DC fuse को थोड़ा दूर रखा जाता है। दूर रखने के वजह से ये थोड़ा बड़ा होता है। ठीक है, तो ये था DC fuse. उसके बाद आप बात करेंगे AC fuse के बारे में। फ्रेंड, मेनली हमारा AC fuse भी दो टाइप का होता है, एक होता है high voltage fuse और दूसरा होता है हमारा low voltage fuse. फ्रेंड, जो हमारा high voltage fuse होता है वो अगेन डिवाइडेड होता है, वो तीन टाइप का डिवाइड है। वन होता है, एक होता है cartridge type fuse HRC fuse, जो हमारा high voltage HRC fuse होता है। दूसरा होता है liquid type high voltage HRC fuse, and तीसरा होता है एक्सप्लोजन टाइप fuse. उसी तरह जो हमारा low voltage fuse होता है वो भी तीन टाइप का होता है, एक होता है रियूजेबल fuse, दूसरा होता है स्विच fuse और तीसरा होता है हमारा कार्ट्रिज fuse. जो हमारा कार्ट्रिज fuse होता है वो भी हमारा वो भी हमारा दो दो मतलब दो दो टाइप का होता है, एक था डी टाइप fuse और दूसरा जो है लिंकेज टाइप या लिंक टाइप fuse होता है। ठीक है, तो चलिए हम आज बात करेंगे low voltage fuse के बारे में पहले, उसके बाद एच जो high voltage fuse के बारे में। जो हमारा low voltage fuse होता है वो उसका reusable reusable fuse, switch fuse और कार्ट्रिज fuse होता है। पहले हम बात करेंगे रियूजेबल fuse के बारे में।
दोस्तों हमारा जो रीयूजेबल fuse होता है वो क्या होता है, उसका कंस्ट्रक्शन क्या होता है। रीयूजेबल fuse एक्चुअली कंसिस्ट होता है, आ, यहाँ पर मैं लिख दिया पहले से, मैं पढ़ता था उसके बाद आपको हिंदी में बता दूँ। It consist of a base and separate fuse element carrier made of porcelain. Porcelain क्या होता है, वो हमारा जो चाइना माटी बोलते हैं ना, वही होता है। तो ये क्या होता है ना, एक बेस और एक सेपरेट fuse element कैरियर के साथ ये तैयार होता है। जिस जो कैरियर होता है उसमें हमारा fuse वायर लगाते हैं हम, हमारा fuse वायर लगाते हैं वहाँ पर, और जो बेस होता है वो फिक्स होता है, वो लगाते हैं, उसके बाद उस कैरियर को वहाँ पर लगाते हैं, ठीक है। एंड ये जो fuse होता है, ये जो reusable, it is simple and cheapest होता है, मतलब ये बहुत ईजी होता है और ये बहुत सस्ता भी होता है। इसको हम it also as KitKat fuse, it also known as as a KitKat fuse, मतलब हम इसको किटकैट fuse भी बोलते हैं, ठीक है। तो इंटरव्यू में अगर पूछा जाएगा तो आपको किटकैट fuse नहीं, आपको रीयूजेबल fuse करेंगे तो आपका इंप्रेशन अच्छा होगा। तो इसके साथ साथ मैं आपको बता देता हूँ कि fuse क्या होता है। fuse एक्चुअली एक डिवाइस होता है, एक सेफ्टी डिवाइस होता है, ठीक है, जिसके जो हमारा सर्किट को, जो हमारा इलेक्ट्रिकल सर्किट को overload protection and short circuit protection देता है, ठीक है। तो चलिए इसके बाद और बता देता हूँ। इट इज़ ऑलवेज कनेक्ट, ये जो रीयूजेबल fuse होता है ये ऑलवेज हमारा लोड से पहले लगाता है और फेज वायर में लगता है और ये सीरीज में लगता है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं स्विच fuse यूनिट के। जो स्विच fuse होता है उसको हम एस एफ यू भी बोलते हैं, जिसको हम स्विच fuse यूनिट बोलते हैं। ये हमारा एक fuse और स्विच के साथ कनेक्ट रहता है। जो it is a fuse unit which can be connected the disconnect manual with a power using handle. मतलब ये एक स्विच fuse यूनिट रहता है जिसके वजह से हम पावर को कनेक्ट एंड डिस्कनेक्ट कर सकते हैं एक, एक हैंडल का थ्रू, ठीक है। एक हैंडल का थ्रू हम उसको पावर ऑन कर सकते हैं, ठीक है, जिसका आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। अभी हम बात करेंगे कर्टेज fuse के बारे में। कर्टेज fuse क्या होता है, ये टोटली इंक्लोज्ड fuse होता है, मतलब ये पूरा का पूरा इंक्लोज होता है, मतलब बंद रहता है ये fuse, ठीक है, ये चारों तरफ से बंद रहता है, ताकि क्या होगा ना, अगर वहाँ से कोई भी आग चिंगारी लगेगा, मतलब जब fuse ऑन होगा तो ये बाहर में जो इक्विपमेंट लगा है उसको डैमेज नहीं करेगा, ठीक है। It consist of the heat resistive ceramic और ग्लास बॉडी, मतलब ये एक heat heat resistive ceramic tube से नहीं तो ग्लास ट्यूब से बॉडी इसको बना हुआ है। उसके साथ साथ दो मेटालिक कैप इसका दोनों साइड में लगा हुआ है, बीच में जो, आ, जो fuse वायर लगा है वो एक्चुअली हमारा आ, एक अच्छा होता है, मतलब वो सिल्वर, कॉपर या एल्युमिनियम में भी हो सकता है, ठीक है। ये मेनली दो टाइप का होता है, एक होता है हमारा जिसमें पहले बताया था डी टाइप होता है और लिंकेज या लिंक टाइप का होता है, ठीक है।
जो हमारा डी टाइप का fuse होता है consist of adapter ring carrier base and cap होता है। जैसे डी टाइप का आप जनरली आप अगर इंडस्ट्रियल में काम कर रहे हैं तो आप इस fuse को देखा होगा। जैसे देखिए मैं स्क्रीन पे दे रहा हूँ इसका। उसके बाद आ गया लिंकेज या link type fuse. It is also known as a high rupturing capacity fuse. मतलब इसको ये जो लिंक टाइप fuse एक टाइप का एच आर सी fuse ही होता है। It is high breaking capacity, मतलब इसका ब्रेकिंग कैपेसिटी बहुत हाई होता है। It fuse element using silver copper, इसका जो fuse एलिमेंट होता है वो सिल्वर और कॉपर में मतलब मेड होता है, मतलब उसमें सिल्वर कॉपर से बनाया गया होता है, ठीक है। तो ये जो fuse मतलब जो लिंक टाइप का जो मतलब जो fuse होता है वो मेनली हमारे मोटर वगैरह में लगता है, क्योंकि जो हमारा मोटर होता है एक्चुअली हाई स्टार्टिंग करंट भी लेता है, तो ये एक्चुअली लॉन्ग टाइम तक ये थोड़ा सा करंट को झेल पाता है, ठीक है। और आपको कटेज fuse के बारे में बता दिया, स्विच fuse के मैं बता दिया, रिवर्बल fuse आपका घर में लगा हुआ है, ठीक है। तो ये था आज का टाइप्स ऑफ fuse का टॉपिक है। लेकिन ये जो high voltage fuse ज़्यादा नहीं बनाऊंगा, वीडियो लंबी हो जाएगा। तो high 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 voltage fuse, उसके बाद बाद ये जो हमारा एच आर सी fuse की ये सेपरेटली एक वीडियो में बनाऊंगा, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने, आप देख लीजिए, ठीक है। तो आगे का अपडेट के लिए आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और घंटी को दबा के ऑल को सिलेक्शन कर दीजिए। Thank you.